आज ठीक एक महीना हो गया नरेंद्र मोधी की सरकार बने। आज ही के दिन जून में उन्होंने अपने पद की शपत्ली की। तो इस एक महीने में क्या हुआ? इस एक महीने में जम्मू कश्मीर में एक नहीं दो नहीं चार आतंकी मुठेडों में आठ हमारे जाबाज और दस हमारे लोग शहीद हो गए जो बात करते थे आतंकवाद को कबजे में करने की श्रद्धालू अब जम्मू कश्मीर में मारे जा रहे हमारे जाबाजों की शहादत हो रही इस एक महिने में जलपाई गुड़ी में बड़ा रेल हादसा हुआ सोचा था कि पिछली बार बाला सोर के हादसे से कुछ सीखेंगे निल बटा सननाटा सीखा गया जलपाई गुड़ी में फिर 40-45 लोग बर गए इस एक महिने में पेपर लीग की तो मानो आपदा आ गई हो महामारी आ गई हो इस एक महिने में नीट की परिक्षा का पेपर लीग हुआ उसके बाद नेट का पेपर लीग हुआ पिर CSI एरनेट स्वगित करना पड़ा, NEET की PG स्वगित करनी पड़ा, दिल्ली विश्वा देरा अपना law का एक्जाम नहीं करा पा रहा है, पेपर लीग की महामारी है, मोधी जी कहते हैं सब ठीक है, इस एक महिने में दाल का, आटे का, दही का, सब का दाम बढ़ा, CNG का दाम टोल टैक्स का दाम बढ़ा, इस एक महिने में देश ने रुपए को निरंतर नुढ़कते हुए देखा, मानो गिरफ्त में ही नहीं आ रहा हो, जो कहते थे कि जैसे जैसे रुपिया गिरता है, प्रधान मंतरी की प्रतिष्ठा गिरती है, उनको सोचने पे मजबूर होना प पड़ता है, महंगाई से आप जूजिए, पेपर लीकी महामारी से आपके बच्चे जूजे, बेरोजगारी से इस देश का युबा जूजे, हिंसा और नफरत से मणी पुर जूजे, मोधी जी को क्या फरक पड़ता है, वो तो मौसकों में हैं, और मौसकों में वो यान दे मौसकों में बता रहा है कि तीन साल में, तीसरी बार में वो क्या क्या करने वाले है, आतंक आप से रुक नहीं रहा है, आतंक वादी आप से कंट्रोल नहीं हो रहे है, महंगाई को कंट्रोल करना आपके बस की बात नहीं है, रुपाया को आप मजबूत नहीं कर पा रहे है, तो आप करने क्या हैं यह अलग बात है कि रिचार्ज भी अब इतना महेंगा हो गया है कि रील देखना भी दुरलब होता जा रहा है तो यह है एक महिने के मोधी सरकार का पलसफ़